गोड़ मॉर्निंग बच्चो मैं आपकी सपना मैडम बच्चो आज मैं आप लोगों को एक कभिता के माध्यम से समय का महत्व समझाओंगी अगर हम बच्चो हर काम समय से करने लगे तो हमारा जग में उचा नाम भी होगा और हमारे माता पिता का नाम होगा साथ में हमारे गाओं का नाम होगा हम जहां से भी संबंध रखते हैं वहां का नाम होगा साथ में हमारा भी नाम होगा तो हमें हर काम समय से करना चाहिए समय से जो नहीं चलता वो हमेशा पिछड़ा रहता है परिसान होता है तो बच्चो हमें समय का महत्तु समझना चाहिए और हर काम अपने समय से करने चाहिए तो बच्चो मैं आज आप लोगों को समय के महत्त उपर एक कविता सुनाने जा रही हूँ आप लोग उसको ध्यान से सुनिए सदा समय पर जागो सो सदा समय पर खाओ सदा समय पर जागो सो सदा समय पर खाओ सदा समय पर खेलो कूदो सदा समय पर नहाओ सदा समय पर पढ़ने जाओ, सदा समय पर आओ, कभी भूल कर भी अपना समय न ब्यर्थ गवाओ अगर चाहते हो तुम अपना जग में उचा नाम करो, तो फिर याद रखो जीवन में, सदा समय पर काम करो, सदा समय पर काम करो, उमीद है बच्चो, आप लोगों को ये समय का, जो महत्तोपे कभीता है, आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी, और आप लोग बच्चो हमेशा इस कभीता में जो जो बाते सिखाई गहीं है, उनका पालन अवस्यकरना, थैंकि यू बच्चो